Welcome to S P SHARMA CLASSES. My name is Priyanka and I am your English educator here. So जैसा कि आप सब जानते हैं कि अब हमने स्टार्ट कर दिया है बेसिक इंग्लिश का चैप्टर स्टार्ट किया है, जिसमें हम कर रहे हैं parts of speech. Parts of speech में अब तक हम कर चुके हैं आपके नाउन, प्रोनाउन, एडजेक्टिव का कुछ बेसिक हम देख चुके हैं, टाइप्स ऑफ एडजेक्टिव एंड ये सिर्फ बेसिक कर रहे हैं, इनके चैप्टर्स भी करेंगे, वो fully length chapter fully detail में होंगे, वो करेंगे हम बाद में। लेकिन अभी हम बेसिक नॉलेज जो है हमारा बेस जो है ग्रामर का वो बना रहे हैं, सो डेट ये टर्म्स अगर मैं डिस्कस करूँ किसी चैप्टर में तो आप लोग कंफ्यूज ना हो कि मैम ने ये क्या बोल दिया। इसके अलावा चलिए स्टार्ट करते हैं आज की अपनी क्लास। आज मैंने आपके लिए वोकैब भी ऐड किया है कि साथ साथ क्लास में कुछ ना कुछ वोकैब भी हम करते रहे साथ साथ, सो डेट हमें बर्डन ना लगे लास्ट में। तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। देखिए टाइप्स ऑफ एडजेक्टिव तक हमने किया था, यहाँ तक हम कर चुके थे। Type, proper adjective, types of adjective, ये सब हम कर चुके थे। चलिए अब स्टार्ट करते हैं वर्ब। वर्ब क्या होता है हमारा? वर्ब जो है ये रिप्रेजेंट करता है action and a state of verb. Verb क्या रिप्रेजेंट करता है? एक्शन को दिखाएगा या स्टेट को दिखाएगा या फिर हैपनिंग को भी दिखाता है। हैपनिंग को भी दिखाता है, वो डिस्कस करूंगी अभी इसी क्लास में थोड़ी देर बाद। देखिए he is happy, he is happy, state बता रहा है वो कैसा है, खुश है, तो उसकी स्टेट है। यहाँ पे कोई काम नहीं हो रहा, कोई एक्शन नहीं हो रहा, सिर्फ ये बताई है, स्टेट बताई है कि वो इंसान जो है वो क्या है, हैप्पी है। तो यहाँ पर स्टेट बताई जा रही है। जब भी बी की फॉर्म्स, बी की फॉर्म ये देखिए, बी, बी की फॉर्म कौन कौन सी होती है, देखिए is, am, are and be खुद। ये क्या है, बी की फर्स्ट फॉर्म के अंदर आता है। बी की फॉर्म, बी की सेकंड फॉर्म के अंदर आता है आपका वॉज वर। I know कुछ स्टूडेंट्स को पता होगा, कुछ स्टूडेंट्स को नहीं पता होगा, देख लीजिए। एंड थर्ड फॉर्म क्या आता है, आता है बीन। और फोर्थ फॉर्म भी लोग बना देते हैं, उसको बोलते हैं बीइंग, I N G form को। एंड फिफ्थ भी बना सकते हैं, लेकिन इसमें नहीं बनेगा, ठीक है, वो ऐसी है इस वाले में। देखिए तो देखिए बी की फॉर्म्स जो है आपको याद रखनी है कि is, am, are, was, were जो है आपका वर्ब का सेकंड फॉर्म है, थर्ड फॉर्म है बीन एंड फोर्थ फॉर्म है बीइंग, I N G form. देखिए जब भी बी की फॉर्म किसी भी सेंटेंस के अंदर मेन वर्ब का काम करे, किसका काम करे, मेन वर्ब का काम करे, तो उस सेंटेंस में बी की फॉर्म्स क्या हो जाती है, लिंकिंग वर्ब हो जाती है। तो इस सेंटेंस में क्या है ये लिंकिंग वर्ब।
लिंकिंग वर्ब कौन सी होती है? जब भी बी की फॉर्म मेन वर्ब का काम करेगी तो वो क्या हो जाएगी सेंटेंस में? लिंकिंग वर्ब हो जाएगी। जैसे ही इज हैप्पी, तो यहाँ बी की फॉर्म जो है मेन वर्ब का काम कर रही है, ठीक है। इस सेंटेंस में ही क्या है? सब्जेक्ट है। इज क्या है? वर्ब है। हैप्पी क्या है? एडजेक्टिव है, और एडजेक्टिव के साथ साथ क्या है ये? सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है। सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट लास्ट क्लास जिसने नहीं देखी है सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट क्या होता है नहीं पता है तो प्लीज लास्ट क्लास देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा। सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट ही के बारे में जो बता रहा है, या अभी भी जान लीजिए, ही के बारे देखिए सब्जेक्ट के बारे में जो वर्ड बता रहा है, सब्जेक्ट के बारे में एनहांस कर रहा है, कॉम्प्लीमेंट यानी एनहांस करना, किसी चीज को बढ़ाना, तो वो क्या हो जाएगा? सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। तो यहाँ देखिए ही इज हैप्पी, हैप्पी जो है वो स्टेट है कि वो खुश है, यहाँ पर कोई काम नहीं हो रहा, बस ये बताया जा रहा है वो खुश है। तो ये क्या हुआ? सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। और पार्ट्स ऑफ स्पीच से देखिए तो ये एडजेक्टिव है, इज आपका वर्ब है, एंड ही क्या है आपका? प्रोनाउन है। ही क्या है आपका? प्रोनाउन है। नेक्स्ट देखिए, he is writing a poem. यहाँ देखिए ही क्या है? सब्जेक्ट, इज राइटिंग क्या है? वर्ब के पोर्शन है ये, जिसमें राइटिंग आपका मेन वर्ब है। मेन वर्ब क्या कर रही है? एक्शन कैरी करेगी। ये मेन वर्ब का काम कर रहा है, और मेन वर्ब कौन सी है? जो एक्शन कैरी कर रही है, ठीक है, यहाँ पर। और इज क्या है आपका? Helping verb, and a poem क्या है आपका? Object. He is writing a poem, ठीक है। तो यहाँ पर सब्जेक्ट, वर्ब एंड ऑब्जेक्ट। अगर पार्ट्स ऑफ स्पीच से देखें, ही आपका प्रोनाउन है, इज आपकी हेल्पिंग वर्ब है, राइटिंग आपका मेन वर्ब है, ए पोएम आपका क्या है? ऑब्जेक्ट है और नाउन है। यहाँ पर देखिए हाउ आर यू, यहाँ पर आर फिर से हेल्पिंग वर्ब जो है मेन वर्ब का काम कर रहा है। यहाँ पर यही है मेन वर्ब, जब भी बी की फॉर्म मेन वर्ब का काम करे तो वो लिंकिंग वर्ब हो जाती है। हाउ आर यू, यहाँ पर जो है आर क्या है आपकी? हेल्पिंग वर्ब होगी या मेन वर्ब होगी? देखिए पूछ रहा है कि आप कैसे हो, यहाँ पर जो है आर हेल्पिंग वर्ब की जगह मेन वर्ब का काम कर रही है, यहाँ भी आर जो है मेन वर्ब का काम कर रही है, ठीक है। बी की फॉर्म जब भी मेन वर्ब का तरह काम करती है तो उसे हम लिंकिंग वर्ब कहते हैं। चलिए नेक्स्ट देखिए, अब तक समझ आया? अब तक समझ आया? इसी में ही वर्ब के अंदर ही, ठीक है, जो वर्ब को क्वालिफाई करे। अभी वर्ब को एक पार्ट हमने देखा, वर्ब जो है स्टेट बताती है, ठीक है। वर्ब जो है मेन वर्ब को, मेन वर्ब यानी जो एक्शन कैरी करने वाली है। एक होती है हैपनिंग वर्ब, वो हमें अभी डिस्कस करनी है, वो मैंने अभी डिस्कस नहीं की है, ठीक है, वो हम करेंगे। चलिए एडवर्ब क्या होता है, देखिए एडवर्ब जैसे नाउन और प्रोनाउन ने अपना एक असिस्टेंट रखा था, भाई नाउन प्रोनाउन हम हैं, ठीक है, तो बोलते हैं एडजेक्टिव तू हमसे छोटा है, ठीक है, तुझे जो भी काम बताना हो, छोटा लगा लो या असिस्टेंट लगा लो, उसको बोला है कि भाई हम कहीं भी जाएंगे ना तो हमारी तारीफ तू करेगा, ठीक है। तो नाउन प्रोनाउन को क्वालिफाई करता है आपका एडजेक्टिव। इसी तरह एडवर्ब, अब एडजेक्टिव कह रहा है कि भाई मेरे पास भी तो कोई हो, जब नाउन प्रोनाउन ने तुम्हें रख लिया है तो मेरे पास भी तो कोई हो। तो एडवर्ब जो है वो एडजेक्टिव को भी क्वालिफाई करती है। एडवर्ब आपकी एडजेक्टिव की भी विशेषता बताती है, वर्ब की तो बताएगी ही बताएगी, साथ में एडजेक्टिव की भी विशेषता बताती है, उसको भी क्वालिफाई करती है। कौन? Adverb. Adverb qualify a verb, adjective, और दूसरी अपनी कोई बहन होगी, अपनी कोई साथी है, उसको भी ये क्वालिफाई करेगी, उसको भी ये उसके बारे में भी बताएगी। तो adverb is in word which qualify verb, adjective और another adverb in a sentence. चलिए एग्जाम्पल देखते हैं। एक बात और डियर स्टूडेंट्स, कोई भी स्टूडेंट्स प्लीज अभी नोट्स मत बनाइएगा साथ के साथ, ठीक है। एक टाइम पे आप क्लास ही देखिए, जब क्लास देख रहे हैं तो प्लीज आप क्लास देखिए, बिकॉज आपका जो कंसंट्रेशन है ना वो नोट्स बनाने में चला जाएगा, फिर आपको समझ नहीं आएगा मैं जो बोल रही हूँ। तो प्लीज़ एक बार के लिए आप क्लास देखिए, एंड क्लास देखने के बाद फिर आपको अभी अपनी क्लास देखिए, या तो शाम को, रात को, या अगले दिन सुबह जब भी आपको टाइम मिले, बिकॉज रिवाइज भी हो जाएगा। बिकॉज हमारा माइंड जो है वो इसी तरह से काम करता है। जैसे अभी हमने कोई काम किया, ठीक है, उसके तो कुछ टाइम बाद आप रिवाइज करोगे तो आपका रिवीजन भी हो जाएगा, और उस टाइम पे आप नोट्स बनाइए, उस टाइम पे सुनिए ध्यान से क्या क्या बोल रहे हैं, एक एक वर्ड को आप नोट करते हुए अपने नोट्स बनाइए एंड रिवाइज कीजिए। अगर आप नोट्स नहीं बनाएंगे ना तो भी ये चीज़ जो है वेस्ट हो जाएगी, आपका पढ़ना जो है वो वेस्ट हो जाएगा, बिकॉज रिवीजन नहीं कर पाओगे, नोट्स नहीं होंगे तो रिवीजन नहीं कर पाओगे, और विदाउट रिवीजन कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स को क्रैक करना बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। Revision is the key, consistency is the key to crack any exam, ठीक है। रिपीटेशन, रिपीटेशन, रिपीटेशन। ऐसा कुछ नहीं है कि बहुत जो है इंटेलिजेंट स्टूडेंट्स ही एग्जाम को पास करते हैं, इंटेलिजेंट वगैरह कुछ नहीं। आपका एग्जाम जो है वो आपसे टाइम मांगता है, आपसे डेडिकेशन मांगता है। अगर आप टाइम देंगे उस चीज़ को, लगातार आप मेहनत करेंगे तो you will crack the exam. तो इसीलिए प्लीज़ नोट्स बनाइएगा, बट नोट्स अभी नहीं, साथ के साथ में सिर्फ आप समझने की कोशिश कीजिए, ठीक है। एडवर्ब हमने क्या देखा, एडवर्ब एक वर्ड है जो क्वालिफाई करता है वर्ब को, एडजेक्टिव को और अनदर एडवर्ब को। कैसे क्वालिफाई करता है चलिए देखते हैं। देखिए एक सेंटेंस मैंने लिया, he speaks, subject and verb है यहाँ पे। ही क्या है, सब्जेक्ट, एंड स्पीक क्या है आपकी, वर्ब है। क्या मुझे कोई भी बच्चा टेंस भी बता पाएगा कौन सा टेंस है ये? ये प्रेजेंट इंडेफिनिट है क्योंकि ही, शी, इट के साथ एस या E S, he, she, it के साथ एस या ई एस जो है वो सिर्फ और सिर्फ आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट में लगता है। तो ये आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है। यहाँ देखिए, यहाँ देखिए, ही स्पीक्स हाउ, वो किस तरह से बात करता है भाई, कैसे बात करता है, ही स्पीक्स how, तो बोला fluently, he speaks fluently. Fluently यानी फ्लो में काम बोलता है, रुक रुक कर नहीं बोलता। ही स्पीक्स फ्लुएंटली, तो फ्लुएंटली किसको क्वालिफाई कर रहा है, ही देखिए सब्जेक्ट हुआ और क्या है, प्रोनाउन है। स्पीक्स क्या है, वर्ब है आपकी, वर्ब की फॉर्म है। कौन सी वर्ब है, मेन वर्ब है, एक्शन कैरी कर रही है ना, स्पीक बोलना कोई काम हो रहा है। फ्लुएंटली क्या है, एडवर्ब है। क्या है फ्लुएंटली, एडवर्ब, क्योंकि ये क्वालिफाई कर रही है, बता रही है किसके बारे में, वर्ब के बारे में बता रही है कि बोल कैसे रहा है, ठीक है, फ्लुएंटली बोल रहे हैं तो बोलने के बारे में बता रही है, तो ये क्या हुई आपकी एडवर्ब। समझ आया? देखिए तो अभी मैंने इस डेफिनेशन में बोला कि इट क्वालिफाई ए वर्ब, तो वर्ब को क्वालिफाई कर दिया। अभी देखते हैं एडजेक्टिव को कैसे क्वालिफाई करेगा और एडवर्ब को कैसे क्वालिफाई करेगा। देखिए नेक्स्ट सेंटेंस देखिए, he speaks very fluently, he speaks very fluently. देखिए स्पीक्स सब्जेक्ट, ही क्या हुआ, सब्जेक्ट है, पार्ट्स ऑफ स्पीच में प्रोनाउन है, स्पीक वर्ब है, ठीक है। वेरी एंड फ्लुएंटली, फ्लुएंटली कैसे बोलता है भाई, फ्लुएंटली बोलता है, तो फ्लुएंटली क्या हुआ आपका, एडवर्ब। फ्लुएंटली क्या हुआ आपका, एडवर्ब। एंड वेरी क्या हुआ, वेरी क्या हुआ, वेरी किसको बता रहा है, वो बोलता है फ्लुएंटली, ठीक है, और फ्लुएंटली में भी क्या लगाया, बहुत फ्लुएंटली बोलता है, वेरी लगा दिया, ये फ्लुएंटली को बता रहा है, फ्लुएंटली जो कि खुद एक एडवर्ब है, ठीक है, उसी के, क्योंकि स्पीक के, के बारे में बता रहा है कौन, फ्लुएंटली, और फ्लुएंटली के बारे में कौन बता रहा है, बहुत, ठीक है, वेरी फ्लुएंट, बहुत फ्लुएंटली, ठीक है, तो वेरी भी क्या हुआ आपका एक एडवर्ब है, ठीक है, वेरी का पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या हुआ, एडवर्ब है, ठीक है। और वेरी में भी देखिए आपने एडवर्ब यहाँ पर किया है, हमने यहाँ देखिए हम्म एडवर्ब हमने यहाँ किए थे। अब एडवर्ब में देखिए एडवर्ब ऑफ टाइम किया आपने, ठीक है, adverb of time, adverb of place किया आपने, ऊपर नीचे जब भी आप पोजीशन के बारे में बताएं, एडवर्ब ऑफ मैनर किया, ब्रेवली, नाइसली, रूडली, स्वीटली, ये सब वर्ड आए। एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी जो बताए कितनी बार कोई काम हो रहा है, ठीक है। अब आपने देखो, ठीक है, सॉरी एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी हमने, ये एडवर्ब हमने अभी किया नहीं है, एडवर्ब हम देख रहे हैं, सॉरी एडजेक्टिव हमने किया है, एडजेक्टिव हम कर चुके हैं, चलिए अभी कर लेंगे, ठीक है, वो दूसरी बैच में मैंने करवाया, अभी नहीं करवाया, वही ध्यान रखना। देखिए he is a very fluent speaker, तो यहाँ देखिए he is a very fluent speaker, तो फ्लुएंट आपका क्या है यहाँ पर, फ्लुएंट, यहाँ वेरी जो है आपका क्या है, एडवर्ब है। अभी के लिए इतना ही जानते हैं। ये एडवर्ब ऑफ कौन सा है, एडवर्ब ऑफ मैनर है या एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी है, ठीक है, ये हम डिस्कस करेंगे अभी। देखिए he is a very fluent speaker, he क्या है आपका, सब्जेक्ट है, इज क्या है आपका, इज क्या है यहाँ पर? मेन वर्ब की तरह काम कर रहा है। जब बी की फॉर्म मेन वर्ब की तरह काम करे तो वो लिंकिंग वर्ब होती है एक सेंटेंस में, तो यहाँ ये लिंकिंग वर्ब है। ए वेरी फ्लुएंट स्पीकर ही, वो क्या है? स्पीकर है, उसके बारे में बताया, स्पीकर है। स्पीकर कैसा है? फ्लुएंट है। जो नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बताए, स्पीकर का पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है? नाउन। वो क्या है? स्पीकर है, ठीक है। अब ये बताया फ्लुएंट स्पीकर है, कैसा स्पीकर है? फ्लुएंट है भाई। तो फ्लुएंट क्या हुआ? एडजेक्टिव। जो नाउन प्रोनाउन की विशेषता बताए वो क्या होता है डियर? यहाँ देखिए, नाउन या प्रोनाउन की जो विशेषता बताए वो होता है आपका एडजेक्टिव। और एडजेक्टिव के बाद जो वेरी क्या हुआ आपका, एडजेक्टिव के बाद वेरी क्या हुआ डियर? वेरी जो फ्लुएंट के बारे में बता रहा है, एडजेक्टिव की विशेषता बताने के लिए कौन आता है हमारा? एडवर्ब। तो वेरी हुआ आपका यहाँ पर एडवर्ब, वेरी है आपका यहाँ पे एडवर्ब। तो अब इतना समझ आया। राइटिंग के लिए माफ़ कीजिएगा बिकॉज अभी मेरे पास कुछ इशू है थोड़ा सा, जिसकी वजह से पेन ढंग से मूवमेंट नहीं कर पा रहा, कोई बात नहीं, देखिएगा, ठीक है। तो ये हुआ आपका एडवर्ब। तो समझ आया, he is a very fluent speaker. तो यहाँ पर क्या है, एक एडवर्ब क्वालिफाई करती है वर्ब को, अनदर एडवर्ब को, एडजेक्टिव को एक सेंटेंस के अंदर। हमने देख भी लिया एग्जाम्पल से, यहाँ तक समझ आया। कुछ स्टूडेंट सोच रहे होंगे कि मैम जो ये पढ़ा रही है कहाँ काम आएगा। ये ना बेसिक आपका बेस तैयार हो रहा है। जैसे ही बेस तैयार हो जाएगा, हम चैप्टर्स करेंगे ना, तो आपको कॉन्सेप्चुअली चीज़ें समझने के लिए ये काम आएगा। आपका बेस तैयार हो रहा है और इसी से कॉन्सेप्चुअल ही आजकल आपको पता है फंक्शनल ग्रामर की डिमांड है, क्रैमिंग से काम नहीं चलता। जितना आप फंक्शनली ग्रामर को लॉजिकल समझने लग जाएंगे उतना ही आपको चीज़ें अच्छे से समझ आ जाएंगी। चीज़ें लर्न तो करनी है सभी को, लेकिन कॉन्सेप्चुअल वे में समझ के, ठीक है, रट्टा नहीं मारना। देखिए टाइप्स ऑफ एडवर्ब, एडवर्ब के टाइप करते हैं अभी। Adverb of time, adverb of time जो हमें टाइम के बारे में बताए, समय के बारे में बताए। इसका आंसर किससे पूछते हैं? जैसे एडवर्ब का आंसर पूछते हैं हाउ से, इसका आंसर पूछते हैं व्हेन से। व्हेन, कब, कब हुआ ये, जैसे यस्टरडे, बीता हुआ कल, सून, जल्दी, लेट, अर्ली, रिसेंटली, हाल फिलहाल, ठीक है। आप देखते हो ना आपके फ़ोन में भी एक आता है रिसेंटली वॉच्ड वीडियोस, आपने अभी अभी कौन सी वीडियोस वॉच किए हैं, ठीक है, रिसेंटली, हाल फिलहाल। फॉर एग्जाम्पल देखिए, I will call you soon, मैं तुम्हें जल्दी ही बुलाऊंगा। I will call you soon, तो आई क्या हुआ पार्ट्स ऑफ स्पीच, आई है सब्जेक्ट और क्या है प्रोनाउन। प्रोनाउन भी कौन सा है, पर्सनल प्रोनाउन, देखेंगे हम बाद में, देखेंगे कि कौन सा पर्सनल प्रोनाउन होता है, अभी के लिए जान लेते हैं प्रोनाउन है। विल क्या है आपका, Will call you soon. Call आपका मेन वर्ब है, किसी को बुलाना, ठीक है, मेन वर्ब, और विल क्या है आपका helping verb. You soon, you क्या हुआ, किसको बुलाओगा भाई? कॉल वर्ब का जो एक्शन है वो कौन रिसीव कर रहा है आपका? You object. You आपका क्या है? प्रोनाउन। एक सेंटेंस में सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट बनता है नाउन या प्रोनाउन, तो ये यहाँ हुआ आपका प्रोनाउन। एंड सून, सून क्या है आपका? सून क्या है आपका? एडवर्ब। बुलाऊंगा, कब बुलाने को विशेषता बता रहा है कि जल्दी बुलाऊंगा, ठीक है। I will call you when, when का रिप्लाई है, व्हेन का रिप्लाई है आपका सून, तो सून क्या हुआ? Adverb of time. अब मैं सेंटेंस में बोल सकती हूँ ना कि आई जो है प्रोनाउन है, विल जो है हेल्पिंग वर्ब है, कॉल मेन वर्ब है, यू आपका प्रोनाउन है, एंड सून क्या है? एडवर्ब ऑफ टाइम है। इस तरह आप बता पाएंगे ना। देखिए नेक्स्ट देखिए, I saw him yesterday. I आपका सब्जेक्ट है, प्रोनाउन है, ठीक है। सो आपका मेन वर्ब है, मैंने उसे देखा, कब देखा? सो वर्ब का सेकंड फॉर्म है, पास्ट टेंस में चला गया, यस्टरडे बीता हुआ time. I saw him, him क्या है आपका? ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्टिव फॉर्म, ठीक है। आई होप कुछ स्टूडेंट्स सबको पता होगा, जैसे आई सब्जेक्टिव फॉर्म है, इसका ऑब्जेक्टिव फॉर्म होता है मी, ठीक है। इसी तरह ही सब्जेक्टिव फॉर्म है, इसका ऑब्जेक्टिव फॉर्म होता है हिम। शी सब्जेक्टिव फॉर्म है, इसका ऑब्जेक्टिव फॉर्म होता है हर, ठीक है, आप सबको पता है ना। तो दे इसका सब्जेक्टिव फॉर्म है, देम इसका ऑब्जेक्टिव फॉर्म है, ठीक है, सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट है ये। चलिए, तो आई मेट हिम रिसेंटली, या sorry I saw him, him क्या हुआ आपका ऑब्जेक्ट, एंड क्या है इसके साथ साथ ये भाई प्रोनाउन है, ठीक है। और यहाँ पर यस्टरडे, यस्टरडे क्या है? एडवर्ब ऑफ टाइम। किसके बारे में बता रहे हैं भाई? मैंने उसे कल देखा, टाइम के बारे में बता रहा है। When I saw him, I saw him yesterday, ठीक है, कब देखा मैंने? यस्टरडे। तो ये आपका एडवर्ब ऑफ टाइम हो गया। इसी तरह I met him recently, I क्या हुआ? सब्जेक्ट, मैट वर्ब, हिम क्या है? ऑब्जेक्ट है। सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट एक सेंटेंस में कौन बनते हैं? नाउन या प्रोनाउन। बार बार बोल रही हूँ, प्लीज याद रखना। रिसेंटली क्या हुआ भाई, कब मिला मैं? आई मैट हिम व्हेन, तो ये क्या हो गया आपका एडवर्ब ऑफ, ये हो गया आपका एडवर्ब ऑफ टाइम, ठीक है, ये हो गया आपका एडवर्ब ऑफ टाइम। नेक्स्ट देखिए एडवर्ब ऑफ प्लेस। नेक्स्ट आपका adverb of place. Adverb of place क्या होता है? सबसे पहले आप एडवर्ब ऑफ टाइम को एक बार रिवाइज कर लीजिए, एडवर्ब ऑफ टाइम को रिवाइज कर लीजिए कि एडवर्ब ऑफ टाइम में क्या होता है, एक बार करिए, आगे बढ़ते हैं तब तक। चलिए, Adverb of place. Adverb of place जहाँ से हमें किसी लोकेशन का पता लगे, किसी जगह का पता लगे, जैसे वो शब्द जो जगह के बारे में बताए, लोकेशन के बारे में बताए, जैसे हेयर यहाँ, देयर वहाँ, अप ऊपर, डाउन नीचे, अपस्टेयर्स भाई सीढ़ियों के ऊपर वो अपस्टेयर्स है, ठीक है, अपस्टेयर्स है, समवेयर कहीं भी, ठीक है। ये सारे वर्ड्स, वो वर्ड्स जो टाइम को डिनोट, जो प्लेस को डिनोट करे, उन्हें हम क्या कहते हैं, एडवर्ब ऑफ प्लेस कहते हैं। जैसे I forgot my sunglasses somewhere, ठीक है, आई क्या है आपका, सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट के साथ साथ क्या है, प्रोनाउन है। फॉरगॉट क्या है, मेन वर्ब है, भूल गया था। I forgot, forget, forgot, forgotten, verb का सेकंड फॉर्म है, ठीक है, तो पास्ट टेंस में चला गया। ये जो वर्ब की फॉर्म्स होती है ना, ये हमें ये भी बता देती है कि टेंस कौन सा है, ठीक है। माई क्या हुआ, अब देखिए आप माई के बारे में बता सकते हैं। माई क्योंकि हमने एडजेक्टिव कर चुके हैं ना हम, तो ये क्या हुआ, पजेसिव एडजेक्टिव, मेरा अधिकार बता रहा है। और जिन स्टूडेंट्स को नहीं पता कि पजेसिव एडजेक्टिव क्या होते हैं, प्लीज़ लास्ट क्लास देखिए, आपको सब समझ आएगा। सीक्वेंस में देखनी है क्लासेस सो that आपको अंडरस्टैंडिंग अच्छी बने, ठीक है। तो माई क्या हुआ, possessive adjective, my sunglasses, I forget what, object क्या हुआ इसमें, ऑब्जेक्ट क्या हुआ, सन ग्लासेस, ठीक है। I forget what, I forget my sunglasses, तो सन ग्लासेस हुआ आपका ऑब्जेक्ट एंड माई हुआ आपका पजेसिव एडजेक्टिव। एंड कहाँ फॉरगेट कर दिया, समवेयर, कहीं। I forget my sunglasses somewhere, तो समवेयर क्या हो गया डियर, समवेयर हो गया आपका एडवर्ब ऑफ प्लेस, समवेयर हो गया आपका एडवर्ब ऑफ प्लेस यहाँ पर। नेक्स्ट देखिए, ही इज अपस्टेयर्स, वो कहाँ पर है, वो अपस्टेयर्स हैं, ठीक है, वो अपस्टेयर्स हैं, ऊपर हैं। तो ही हुआ सब्जेक्ट, इज हुआ आपका वर्ब, वर्ब और अपस्टेयर्स क्या हुआ आपका एडवर्ब ऑफ प्लेस, ठीक है, वो कहाँ पर हैं भाई, ऊपर हैं। और बी की फॉर्म जब भी मेन वर्ब की तरह काम करे तो वो सेंटेंस में किसकी तरह का एक्ट करती है, लिंकिंग वर्ब की तरह एक्ट करती है। नेक्स्ट देखिए, she came down, she हुआ सब्जेक्ट, केम हुआ आपका वर्ब का सेकंड फॉर्म, she subject है साथ साथ प्रोनाउन है, वर्ब का सेकंड फॉर्म है came, come came, and down क्या है, वो कहाँ आ गई, नीचे आ गई। डाउन क्या है आपका एडवर्ब ऑफ प्लेस, ठीक है, adverb of place, she came down. तो जिन वर्ड से हमें प्लेस का पता चले वो क्या हो जाएगा आपका एडवर्ब ऑफ प्लेस। आंसर किससे करेंगे, she came वे, ठीक है, she came down, she came where, she came down, ठीक है, या where she came, she came down, इस तरह से भी क्वेश्चंस पुट कर सकते हैं। तो आपको ध्यान रखना है एडवर्ब ऑफ प्लेस के बारे में। नेक्स्ट है आपका adverb of manner. Adverb of manner how से आंसर करेंगे फिर से, ठीक है, वो बहुत बहादुरी से लड़ा, ठीक है, she he fought bravely, ठीक है, या नाइसली, वो बहुत बहुत अच्छे से बात करती है, वो बहुत रूडली बात करती है, वो बहुत स्वीटली बोलती है, ठीक है, ये काम तो इजीली हो जाएगा। तो ऐसे वर्ड जो मैनर बताए, कोई काम किस तरह से हो रहा है, मैनर के बारे में बताए, उसे हम बोलते हैं एडवर्ब ऑफ मैनर। जैसे दे फोर्ट ब्रेवली, वो बहादुरी से लड़े, तो दे हुआ सब्जेक्ट, साथ में आपका प्रोनाउन, फोर्ट क्या हुआ वर्ब का सेकंड फॉर्म, एंड ब्रेवली हो गया आपका एडवर्ब, क्योंकि किसको क्वालिफाई कर रहा है, फोर्ट को क्वालिफाई कर रहा है, वो कैसे लड़े, बहादुरी से, तो ये हो गया आपका adverb of adverb of manner, ठीक है, याद रहेगा। She talks how, how she talks, she talks nicely, भाई वो नाइसली बात करती है, तो शी हुआ सब्जेक्ट, टॉक हुआ वो आपका वर्ब, एंड नाइसली जो है वो क्वालिफाई कर रहा है किसको, वर्ब को। He solve the puzzle easily, देखिए ही है आपका सब्जेक्ट, सॉल्व है आपका वर्ब, वर्ब का सेकंड फॉर्म है तो पास्ट टेंस होता है। देखिए साथ साथ ना आपको टेंस को थोड़ी अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी, प्लीज सुनते हुए चलिएगा कि सॉल्व जो है वो वर्ब का सेकंड फॉर्म होता है, ठीक है। द पजल है आपका object, object. He solve what, what का रिप्लाई जो होता है वो क्या होता है, नाउन या प्रोनाउन होता है, ठीक है, नाउन या प्रोनाउन होता है। ही सॉल्व व्हाट, ठीक है, ही सॉल्व द पजल, ठीक है, तो पजल हुआ आपका ऑब्जेक्ट, ठीक है, और ये क्या हुआ आपका नाउन हुआ, ठीक है। और कैसे सॉल्व की उसने पजल, तो सॉल्व करने के तरीके को बता रहा जा रहा है ना, इजीली सॉल्व कर दी भाई उसने, आराम से सॉल्व कर दी, तो ये क्या हुआ एडवर्ब ऑफ आपका adverb of manner. Shaili talks rudely, कैसे बात की, शैली टॉक्स हाउ, बहुत रूडली बात की उसने, ठीक है, तो ये हो गया आपका एडवर्ब ऑफ मैनर, क्योंकि ये किसके बारे में विशेषता बता रहा है, किसके बारे में क्वालिफाई कर रहा है, किसके बारे में बता रहा है, टॉक वर्ब के बारे में बता रहा है। और शैली हुआ आपका सब्जेक्ट, यही डूअर है आपके सेंटेंस में, टॉक आपका मेन वर्ब है एंड वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है, साथ में एस या ई एस लगा है। वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या ई एस जब भी लगता है तो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में आता है। वो डिटेल में भी करेंगे, पर जो भी बातें बता रही हूँ प्लीज़ ध्यान से सुनिएगा, सो that आपके थोड़े थोड़े कॉन्सेप्ट जो है वो बनते चले जाएं, ठीक है। और साथ में शैली क्या है, पार्ट्स ऑफ स्पीच है आपका नाउन। पोस्टमार्टम करना आना चाहिए आपको सेंटेंस का कि इस सेंटेंस में कौन सी चीज़ क्या है। नेक्स्ट देखिए एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी, ठीक है, एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी अब तक हमने कर लिया है adverb, adverb of time, adverb of place, adverb of manner, ठीक है। टाइम जो टाइम के बारे में बताए, प्लेस जो ऐसे वर्ड जो प्लेस के बारे में बताए, और एडवर्ब ऑफ मैनर जो तरीका बताए कि कोई काम किस तरह से हो रहा है। अब हम कर रहे हैं एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी। देखिए एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी जो है ये बताता है हाउ ऑफन, कितनी बार कोई काम हो रहा है, इसकी फ्रीक्वेंसी बताता है, ठीक है। जैसे डेली, हर काम जो है डेली, ऐसे वर्ड जो फ्रीक्वेंसी बताए, ठीक है। मेरी माँ डेली मंदिर जाती है, ठीक है, डेली। मैं डेली ब्रश करता हूँ, ठीक है, तो डेली जो इस तरह के वर्ड्स जो हैं वो क्या बताते हैं, किसी चीज़ की बारंबारता। फ्रीक्वेंसी का हिंदी मीनिंग होता है बारंबारता, ठीक है। बार बार आप कोई काम कर रहे हो ना कि उसकी फ्रीक्वेंसी क्या है। Always, seldom, never, occasionally. Always यानी भाई मैं हमेशा ये करता हूँ, ठीक है। आई ऑलवेज ईट पिज़्ज़ा, ठीक है, तो मैं हमेशा पिज़्ज़ा खाता हूँ, मुझे पिज़्ज़ा पसंद है। सेल्डम कभी कभी, नेवर कभी नहीं, आई नेवर लाई, ठीक है, आई नेवर टेल लाई, ठीक है, मैं कभी झूठ नहीं बोलता। ओकेजनली अक्सर, ठीक है। तो इन वर्ड्स की ना फ्रीक्वेंसी है। तो सबसे पहले इन वर्ड्स की फ्रीक्वेंसी को मैंने एक टेबल में आप लोगों के लिए नोट किया है क्योंकि स्टूडेंट्स को पता नहीं होता, तो देख लेते हैं। नेवर यानी जीरो परसेंट, कोई काम ना के बराबर है। रेयरली यानी पाँच परसेंट, ना से थोड़ा ऊपर, नेगेटिव वर्ड है। रेयरली, बेयरली, स्कार्सली, हार्डली, ये सारे वर्ड नेगेटिव है और ये फ्रीक्वेंसी को दिखाते हैं कोई काम कितनी बार हो रहा है। सेल्डम टेन परसेंट, ठीक है, कभी कभार, कभी कभार, साल में एक बार चले गए तो चले गए कहीं, ठीक है। ओकेजनली थर्टी परसेंट, ठीक है, ओकेजनली मैं ड्रिंक करता हूँ, ओकेजनली भाई शादी ब्याह कोई मौका मिल गया तो मैं ड्रिंक कर लेता हूँ, वैसे मैं ड्रिंक नहीं करता। समटाइम्स, समटाइम्स होता है भाई आप फिफ्टी परसेंट, ठीक है, महीने में अगर वन मंथ है तो आप उसमें से पंद्रह दिन में से एक दिन वो काम करते हैं, ठीक है। ऑफन, ऑफन यानी लगभग अक्सर वो काम आप बार बार प्राय वो काम आप करते रहते हैं, ठीक है। I often go to gym, भाई मिस भी कर देते हो एक आध दिन, महीने में से सत्तर तीस दिन में से जो है आप जो है बीस दिन या पच्चीस दिन आप जाते ही जाते हैं। फ्रिक्वेंटली और जनरली यानी एटी परसेंट, ठीक है, जनरली, ठीक है। I generally go to gym by bus, ठीक है, मैं बस से जाता हूँ जनरली, आज भाई कार से जा रहा हूँ। Usually, I usually eat ice cream, मैं यूजुअली आइसक्रीम खा लेता हूँ नाइन्टी परसेंट एंड ऑलवेज यानी हंड्रेड परसेंट। ये इसलिए बताए हैं ये फ्रीक्वेंसी ऑफ वर्ड्स, इनसे ये पता चल जाता है कि भाई कितनी परसेंटेज है किसी काम की, एक अंडरस्टैंडिंग बनाने के लिए। तो जब भी टाइम लगे इस टेबल को देख लीजिएगा आप। एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी यानी ऐसे वर्ड्स जो हमें ये बताए कोई बार कोई काम जो है वो कितनी बार हो रहा है। जैसे my mother goes to temple daily, तो माई क्या हुआ यहाँ पर इस सेंटेंस में, पजेसिव एडजेक्टिव है माई, ठीक है, और मदर क्या है, एडजेक्टिव किसकी विशेषता बताते हैं, नाउन की। मदर है आपका नाउन, गोज है आपका वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, साथ में एस या ए एस लगा है, तो ये है आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस। ये आप छोड़ दीजिए, नहीं भी पता है तो कोई बात नहीं, आगे जान लेंगे हम, ठीक है। अभी आप ये देखिए टू क्या है, प्रीपोजिशन। प्रीपोजिशन क्या होते हैं, दूसरे वर्ड से रिलेशन बताते हैं सेंटेंस में, ठीक है। नाउन या प्रोनाउन का अदर वर्ड से जो है रिलेशन बनाते हैं, एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं हमें इस इन्हीं के बारे में, ठीक है। गोज टू टू वे, ठीक है, my mother goes to temple, और टेम्पल कब जाती है, how often, how often she goes to temple, तो वो डेली जाती है, तो डेली क्या हुआ आपका adverb of frequency, adverb of frequency आपका क्या हुआ, डेली। समझ आया? नेक्स्ट देखिए, my mother आपका सब्जेक्ट था इस सेंटेंस के अंदर पहले ही, और ये आपकी वर्ब की फॉर्म, टेम्पल आपका ऑब्जेक्ट है, उसको रिलेट करने के लिए टू प्रीपोजिशन यूज किया, और प्रीपोजिशन के बाद हमेशा प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट आता है, तो ये क्या है, प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट, एंड डेली क्या है आपका, एडवर्ब को क्वालिफाई करता है, ठीक है, कि कब जा रही है, वर्ब किसको क्वालिफाई कर रहा है, वर्ब को क्वालिफाई कर रहा है गोज को, क्योंकि मदर कब जा रही है, डेली जा रही है, ठीक है। नेक्स्ट सेंटेंस देखिए, she always tells lie. She क्या हुआ आपका, सब्जेक्ट प्रोनाउन है, ऑलवेज क्या हुआ, एडवर्ब, एडवर्ब ऑफ कौन सा, how often she tells lie, ठीक है, तो वो कब लाई करती है भाई, कब झूठ ज़्यादा बोलती है, ठीक है, तो, तो झूठ बोलती है, हमेशा झूठ बोलती है यार, वो तो कभी उसकी बात पर विश्वास नहीं करना। तो she always tells lie, always क्या है आपका एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी, टेल क्या है आपकी वर्ब, वर्ब, और वर्ब के बारे में बता रहा है कि हमेशा बोलती है, और लाई, लाई क्या हुआ आपका ऑब्जेक्ट, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, I never cheat anybody, तो आई है आपका सब्जेक्ट, साथ में pronoun, never adverb of frequency हो गया आपका, चीट हो गया आपका वर्ब, वर्ब और anybody, I never cheat anybody हो गया आपका ऑब्जेक्ट नाउन, मैं किसी को भी चीट नहीं करता। नेक्स्ट देखिए, आई ईट पिज्जा समटाइम, तो आई हुआ आपका सब्जेक्ट, ईट है आपका मेन वर्ब, एंड पिज्जा हुआ आपका ऑब्जेक्ट, और कब खाता हूँ भाई, how often I eat pizza, sometime, sometime हुआ आपका एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी। बहुत बेसिक से करवा रही हूँ, बिल्कुल जीरो से, बिल्कुल जीरो से, ठीक है। I hope आपको समझ आया होगा। नेक्स्ट में बढ़ते हैं। नेक्स्ट देखिए, adverb of degree. Adverb of degree बताता है कि को-, कोई चीज़ कितनी ज़्यादा है, how much, उसकी इंटेंसिटी को बताता है, ठीक है, कि इंटेंसिटी कैसी है, ठीक है। वेरी, सो, इनफ, टू, ठीक है, मच, ज़्यादा, फार, दूर, ये सारे वर्ड्स जो हैं वो एडवर्ब ऑफ डिग्री को दिखाते हैं। जैसे ही इज़ वेरी स्मार्ट, वो कैसा बहुत स्मार्ट है, ठीक है, तो स्मार्ट आपका क्या है, ही क्या है आपका सब्जेक्ट है, इज आपका वर्ब है, और ये वर्ब के बारे में ये कौन सी है, बी की फॉर्म, जब भी मेन वर्ब की तरह काम करे तो वो लिंकिंग वर्ब है, तो यहाँ पर ये लिंकिंग वर्ब का काम कर रही है।
Very smart, he is very smart, वो बहुत स्मार्ट है, ठीक है। स्मार्ट हुआ आपका एडजेक्टिव, और एडजेक्टिव के बाद में कैसा, ये वेरी हुई आपका एडवर्ब। एडवर्ब कैसी, एडवर्ब ऑफ डिग्री, बता रही है कि भाई बहुत स्मार्ट है, एडवर्ब ऑफ डिग्री। और एडजेक्टिव क्या होते हैं, जो नाउन प्रोनाउन की विशेषता बताए। ही कौन स्मार्ट है, ही, ही क्या है आपका प्रोनाउन, प्रोनाउन की विशेषता कौन बता रहा है, स्मार्ट। तो ये क्या हो गया आपका एडजेक्टिव, एडजेक्टिव फर्स्ट क्लास में बताया। नेक्स्ट देखिए, water is too cold, water हुआ आपका नाउन, सब्जेक्ट है, ठीक है। इज टू कोल्ड, इज हुआ आपका वर्ब, यहाँ पे कोई एक्शन तो हो नहीं रहा, वर्ब लिंकिंग वर्ब है। वाटर कैसा है भाई, पानी की स्टेट बताई जा रही है, पानी कैसा है, बहुत ठंडा है, कोल्ड, कोल्ड हुआ एडजेक्टिव, वाटर के बारे में बताया जा रहा है। और टू क्या हुआ आपका एडवर्ब हुआ, क्योंकि पानी कैसा है भाई बताया जा रहा है बहुत ठंडा है, तो ये क्या हुआ एडवर्ब ऑफ डिग्री। नेक्स्ट देखिए, Sheila is much stronger than than Raksha. देखिए शीला क्या हुआ आपका सब्जेक्ट, इज क्या हुआ आपका हेल्पिंग वर्ब, ठीक है। और हेल्पिंग वर्ब नहीं के साथ साथ ये क्या है आपका यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब नहीं, मेन वर्ब की तरह भी काम कर रहा है, क्योंकि बी की फॉर्म जब भी मेन वर्ब की तरह काम करे वो लिंकिंग वर्ब होती है, लिंकिंग वर्ब है यहाँ पे, ठीक है। तो मच स्ट्रॉन्गर, वो कैसी है, स्ट्रॉन्गर है, स्ट्रॉन्गर कंपैरेटिव डिग्री का यूज किया है, और जब भी कंपैरेटिव डिग्री का यूज करते हैं तो देन लगाते हैं, ये वाला देन, ये वाला देन और ये वाला देन, दोनों में डिफरेंस है। ये देन होता है बाद में और ये वाला देन होता है कंपैरिजन के लिए यूज करते हैं, ठीक है। She is much stronger than Raksha, वो रक्षा से ज़्यादा, शीला जो है रक्षा से ज़्यादा स्ट्रॉन्गर है। तो यहाँ पे देखिए अभी शीला क्या हुआ, सब्जेक्ट, इज हुआ linking verb, stronger than Raksha, तो स्ट्रॉन्गर क्या हुआ आपका कंपैरेटिव डिग्री है, और मच क्या है स्ट्रॉन्ग, ठीक है। एडजेक्टिव की विशेषता बता रही भाई कितना स्ट्रॉन्ग है, बहुत ज़्यादा ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है ना, कि वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो मच क्या हुआ एडवर्ब ऑफ डिग्री, बता रहा है कि कितनी स्ट्रॉन्ग है, adverb of degree. Next sentence देखिए, इट्स सो फार, ये बहुत दूर है, तो फार हुआ आपका एडवर्ब ऑफ डिग्री, इट हुआ आपका सब्जेक्ट, एंड सो हुआ, सॉरी फार हुआ आप, हाँ, एंड ये बहुत दूर है, दूर क्या हुआ आपका, ये आपका ना एडजेक्टिव है यहाँ पर, फार, इट्स सो फार, बहुत दूर है, ठीक है। और सो क्या हुआ आपका एडवर्ब, एडवर्ब ये बता रहा है कि बहुत दूर है, कितना दूर है, बहुत दूर है, ये दोनों ही आपका क्या है एडवर्ब, ठीक है।
देखिए नेक्स्ट देखिए, कुछ सेंटेंसेस दिए हुए हैं, आपको देखना है कि इनमें एडवर्ब कौन सी है, तो आई होप आप सब रिकॉग्नाइज कर लेंगे, ये सेंटेंसेस आप लोग करेंगे, ठीक है। एक सेंटेंस में देखती हूँ, यहाँ देखिए, she bought an extremely costly dress. तो शी क्या हुआ? सब्जेक्ट। आपको दो तरीके से स्प्लिट करना है सेंटेंसेस को, एक सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट के हिसाब से और एक स्प्लिट करोगे आपको पार्ट्स ऑफ स्पीच के हिसाब से, जैसे मैं कर रही हूँ। ये हुआ सब्जेक्ट, बोट हुआ आपका main verb, buy bought bought verb का सेकंड फॉर्म है, एन आर्टिकल है, आर्टिकल है, एक्सट्रीमली कॉस्टली ड्रेस, ठीक है। उसने क्या खरीदा? She bought what, what का रिप्लाई आया ड्रेस, तो व्हाट का रिप्लाई नाउन या प्रोनाउन होता है, तो ये हो गया आपका ऑब्जेक्ट। ड्रेस कैसी है? कॉस्टली है, ठीक है, कॉस्टली है, ठीक है। तो ड्रेस के बारे में यहाँ पर she bought an extremely costly dress, ठीक है, उसने बहुत महंगी ड्रेस खरीदी, तो यहाँ पर एक्सट्रीमली क्या हो गया आपका, किसको बता रहा है? कॉस्टली को क्वालिफाई कर रहा है, ठीक है। और ड्रेस कैसी है, कैसी ड्रेस खरीदी है? कॉस्टली खरीदी है, तो ये यहाँ पर क्या हो गया? एडवर्ब, एडवर्ब, ठीक है, एक्सट्रीमली एडवर्ब ऑफ डिग्री हो गया, भाई बहुत महंगी खरीदी है, ठीक है। और कॉस्टली क्या हो गया आपका, भाई कॉस्टली खरीदा है, ठीक है, आपको बताना है, तो ये भी क्या हुआ आपका एडवर्ब हो गया। तो यहाँ पर ही जितने भी वर्ड्स हैं आप सबका होमवर्क ये है कि सारे सेंटेंसेस को स्प्लिट करके देखना है। नेक्स्ट देखिए, adverb of negation. Adverb of negation वो होता है जो नॉट, इसमें नॉट का यूज करते हैं, नॉट आपका एडवर्ब ऑफ निगेशन होता है। कैसे? He is not studying English, he क्या है? सब्जेक्ट, इज क्या है आपका? लिंकिंग वर्ब, क्योंकि मेन वर्ब नहीं है, ठीक है, ठीक है। He is not studying English, studying क्या हुआ? मेन वर्ब, ये लिंकिंग वर्ब नहीं होगा यहाँ पे क्योंकि मेन वर्ब दिया हुआ है, ठीक है। ये helping verb, he is not studying what, what का रिप्लाई है इंग्लिश, तो ये आपका है नाउन, यहाँ पर क्या है आपका नाउन, ठीक है। He is not studying English, तो नॉट हो गया आपका adverb of negation. He is not smart, ठीक है, तो नॉट यानी एडवर्ब होता है और इसको हम एडवर्ब ऑफ निगेशन बोलते हैं। I hope यहाँ तक आप सबको समझ आया होगा, बहुत ज़्यादा हो जाएगा, फिर हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। उससे पहले हम कुछ वोकैब देख लेते हैं, वोकैब देख लेते हैं। आज मैंने आप लोगों के लिए वोकैब ऐड किया है, डेली हम कुछ ना कुछ वोकैब करते रहेंगे सो that हमें जो है वो लास्ट में बहुत ज़्यादा ना लगे। आज हम करेंगे कुछ मिसयूज्ड वर्ड्स, जैसे कि एक्सेप्ट। एक्सेप्ट का मतलब होता है स्वीकार करना, स्वीकार करना किसी चीज़ को, I accept the full responsibility of the failure of the plan. ठीक है, सेंटेंस देखिए कि मैं जितना भी जो भी प्लान, एक्सेप्ट का पार्ट्स ऑफ स्पीच आपका वर्ब है, इसका मतलब है स्वीकार करना। भाई जो भी प्लान फेल हुआ है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरी है, मैं पूरी जिम्मेदारी लेता हूँ। कोई भी सेंटेंस आप बना सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड है आपका एक्सेप्ट। एक्सेप्ट, देखिए ये एक्सेप्ट था, ये है एक्सेप्ट। एक्सेप्ट प्रीपोजिशन है इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच, और इसका मतलब क्या होता है, के सिवाय। पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है डियर, इसका प्रीपोजिशन है ये, ठीक है, के सिवाय। आई लाइक ऑल फ्रूट्स, मैं जितने भी फ्रूट्स हैं सब पसंद करती हूँ, except pineapple, except apple, except guava, except melon, जो भी आपने एक्सेप्ट यानी उसको छोड़कर सब पसंद है, ठीक है। एक्सपेक्ट, एक्सपेक्ट होता है आशा करना, होप करना, किसी से आशा करना। नेक्स्ट वर्ड है expect. I expect the package will arrive tomorrow. मैं एक्सपेक्ट कर रही हूँ, आशा कर रही हूँ कि कल तक जो है वो पैकेज आ जाएगा। आप किसी से आशा करते हैं तो एक्सपेक्ट, ठीक है। I am expecting that I will get 90% marks, I will crack the exam, मैं आशा कर रही हूँ, ठीक है। इस तरह आप कोई भी सेंटेंस आप डेली यूज में भी अपने यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए सस्पेक्ट। सस्पेक्ट होता है किसी पर संदेह करना, संदेह करना, शक करना। They suspect that new employee isn't qualified for the job. They suspect, उन्हें संदेह है कि जो नया एम्प्लॉय है वो जॉब के लिए जो है क्वालिफाइड नहीं है, सही नहीं है, उसके पास वो डिग्रियां नहीं है, वो क्वालिफिकेशंस नहीं है जो इस जॉब की रिक्वायरमेंट है। तो आज आपने कौन से चार वर्ड किए जो कि मिस कंफ्यूज्ड हैं और एसएससी के अंदर, एलडीसी, सीजीएल के अंदर होमोनिम्स नाम से इस टॉपिक को ऐड किया गया है, जो कि कुछ भी नहीं, मिस यूज या कंफ्यूज्ड वर्ड्स ही हैं। जैसे एक्सेप्ट, एक्सेप्ट, एक्सपेक्ट, सस्पेक्ट, सारे एक जैसे बोलने वाले, एक जैसी साउंड से आती है इनमें और ये कंफ्यूजिंग लगते हैं। तो आज हमने ये चार वर्ड्स भी सीखे हैं। तो please do revision and stay tune till the last class. Thank you.